पवन सिंह जिस क्षेत्र का सांसद बनेगा, पवन सिंह के अंडर में जो क्षेत्र आएगा, जो क्षेत्र पवन सिंह को देखना होगा, उस क्षेत्र का एक भी इंसान दुखी नहीं होगा। चाहता हूं कि मैं जिस क्षेत्र की जिम्मेदारी लूं और उस क्षेत्र से जब मैं निकलूं, उस क्षेत्र से जब मेरी गाड़ी गुजरे, मुझे देख कर लोग ये बात करें कि भगवान बेटा दे तो पवन की तरह। पवन सिंह जिस क्षेत्र का सांसद बनेगा, पवन सिंह के अंडर में जो क्षेत्र आएगा, जो क्षेत्र पवन सिंह को देखना होगा, उस क्षेत्र का एक भी इंसान दुखी नहीं होगा। उस क्षेत्र के एक भी माँ बाप को कोई कष्ट नहीं होगा, कोई परेशानी नहीं होगी, कोई तकलीफ नहीं होगी। ये हम दावा के साथ कह सकते हैं और ये मेरे दिल की बात है जो हम आपसे शेयर कर रहे हैं। ये बात पावर स्टार पवन सिंह कहते हैं। पवन सिंह कहते हैं कि हम अक्सर Instagram, यूट्यूब, अलग-अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के माध्यम से देखते रहते हैं कि शादी होते ही बच्चे बदल जाते हैं, अपने माँ बाप को छोड़ देते हैं, बेटे बहू अपनी जिंदगी अलग बिताते हैं, माँ बाप अलग हो जाते हैं। और कई बार तो ऐसा भी देखने में आता है कि शादी होने के बाद बेटा बदल जाता है, माँ बाप से दूर हो जाता है। ऐसे में माँ बाप की जिंदगी बड़ी मुश्किल में गुजरती है। इसलिए मैंने सोचा है, मैंने प्रण लिया है और आज मैं ये आपसे भी कह रहा हूं कि अगर पवन सिंह सांसद बनता है तो पवन सिंह जिस क्षेत्र का सांसद बनेगा, पवन सिंह को जिस क्षेत्र को संभालने की जिम्मेदारी मिलेगी, उस क्षेत्र का एक भी इंसान, एक भी माँ बाप दुखी नहीं होंगे, कष्ट में नहीं होंगे, तकलीफ में नहीं होंगे। और मैं ये उम्मीद करता हूं, मैं ये चाहता हूं कि मैं जिस क्षेत्र की जिम्मेदारी लूं और उस क्षेत्र से जब मैं निकलूं, उस क्षेत्र से जब मेरी गाड़ी गुजरे, उस क्षेत्र को जब मैं क्रॉस करूं तो मेरे क्षेत्र के लोग आपस में ये बात करें, मुझे देख कर लोग ये बात करें कि भगवान बेटा दे तो पवन की तरफ। यानी पवन सिंह चाहते हैं कि वो जब सांसद बने, लोग उनको सांसद के रूप में चुने तो वो जिस क्षेत्र को संभालेंगे उस क्षेत्र का एक भी इंसान दुखी नहीं होगा। और खास कर वो माँ बाप की बात कर रहे थे। दरअसल पवन सिंह हाल ही में एक नए मीडिया चैनल को इंटरव्यू दिए हैं और करीब लगभग पवन सिंह उस चैनल पर एक घंटा लाइव बातचीत करते हैं। और बातचीत के दौरान जब पवन सिंह से पूछा जाता है कि पवन जी अगर आप सांसद बन जाते हैं तो आपको क्या लगता है, आप बिहार को कहाँ देखते हैं, कैसे देखते हैं, आपको क्या लगता है बिहार में कहाँ सुधार करने की ज्यादा जरूरत है, आप अगर सांसद के रूप में चुनकर आते हैं तो किस क्षेत्र को आप ज्यादा प्रमोट करेंगे, आपको क्या लगता है किस क्षेत्र में ज्यादा सुधार की जरूरत है। तो पवन सिंह इस सवाल के जवाब में कहते हैं कि देखिए, जहां तक हमको लगता है, चूंकि हम पढ़े लिखे नहीं हैं, हम अनपढ़ हैं, हम शिक्षा नहीं ले पाए, मेरा गाना बजाना में ज्यादा रुचि था, तो शिक्षा में तो हम जरूर सुधार करेंगे। इसके अलावा वो कहते हैं कि अगर लोग मुझे अपने सांसद के रूप में चुनते हैं तो मेरी ये कोशिश होगी कि मेरे क्षेत्र का कोई भी माँ बाप उदास ना हो, किसी को कोई कष्ट ना हो, कोई तकलीफ ना हो।
कोई वृद्धाश्रम न जाए और जिस क्षेत्र में मैं रहूं उस क्षेत्र का कल्याण करूं। और जब पवन सिंह ये सब कह रहे होते हैं उस वक्त हमको ज्योति सिंह का वो स्टेटस याद आता है जब ज्योति सिंह ने अपने स्टोरी में लिखा था कि उसकी किरदार की बात करते हो तो सुनो, उसको, उसकी बेटी को उसके जैसा पति मिले। यानी एक तरफ ज्योति सिंह पवन सिंह को श्राप दे रही हैं कि पवन सिंह ने जिस प्रकार से मेरी जिंदगी बर्बाद करी, पवन सिंह ने जैसे मेरे इमोशन के साथ खेल-, खेला, भगवान करे पवन सिंह की बेटी हो और उस बेटी को भी पवन सिंह के जैसा पति मिले। यानी ज्योति सिंह अलग श्राप देने में लगी हुई हैं, इधर पवन सिंह दावा कर रहे हैं कि हम ऐसा काम करेंगे, हम सांसद बनने के बाद लोगों का दिल ऐसे जीतेंगे कि लोग मेरे जैसा बेटा पाने का कामना करेंगे, लोग ये मन्नत मांगेंगे कि भगवान बेटा दे तो पवन की तरह दे। और जब पवन अपने इंटरव्यू के दौरान ये सारी बातें कह रहे थे उस वक्त हमको ज्योति सिंह के पिता का वो दर्द दिख रहा था जब वो मीडिया के सामने आकर रोते हुए ये कहते थे कि पवन सिंह बस मेरी बेटी को रख-, रखने के लिए साथ में तैयार हो जाएं, उसके लिए हमको करोड़ों रुपए देने होंगे, खेत भी बेचना होगा तो हम बेच देंगे, लेकिन वो मेरी बेटी को ना छोड़े क्योंकि इससे मेरी प्रतिष्ठा पर आंच आएगी और मेरा सामाजिक छवि, मेरी बेटी की इमेज की बात है, सब कुछ खराब हो जाएगा। इसलिए हम चाहते हैं कि पवन जी मान जाएं और इस मामले को सलटाने के लिए तलाक न ले, बल्कि मेरी बेटी को अपने साथ रखने के लिए तैयार हो जाए। यानी एक तरफ पवन बात करते हैं कि वो किसी माँ बाप को दुखी नहीं करेंगे, वो सांसद बनेंगे तो उनके कार्यकाल में कोई भी माँ बाप निराश नहीं होंगे, और दूसरी तरफ ज्योति सिंह के पिता जो अपनी बेटी की चिंता, अपनी बेटी की परेशानियों को देखते हुए बेड रेस्ट पर आ गए, वो हॉस्पिटलाइज हो जाते हैं, बहुत दिन तक वो एडमिट रहते हैं। ज्योति सिंह रो रो कर कहती हैं कि अगर मेरे पिता को कुछ हुआ तो इसके जिम्मेदार पवन सिंह होंगे। बाकी देखते हैं पवन सिंह सांसद बनते हैं तो क्या वो जितनी बड़ी-बड़ी बातें करते हैं वो ऐसा कुछ करते हैं या फिर उनकी बातें बातें ही रह जाएंगी। फिलहाल वीडियो।